बच्चो बहुत सवागत है आप लोगों का केमिस्ट्री टीचर सुनी लिया दो बच्चो कुछ नए टॉपिक के साथ मैं आपके साथ हूँ आज की हमारी जो क्लास है यह बहुत ही महतुपूर होने वाली है बच्चो आज मैंने टॉपिक लिया है संगनन अभीक्रिया बच्चो संगनन अभीक्रिया समानिता एक्जाम में बहुत बार पूछे जाती है और काफी बार आप देखते हैं इससे कोरेलेट करके जो कॉश्चन है बच्चो इसलिए आज की क्लास आपके लिए बहुत ही जाधा महतुपूर है तो ध्यान दीजिए कि केवल बोड एक्जाम के द्रिष्टी से ही नहीं अपितु ये क्लास जो है वो एक कॉम्प्टेटिव एक्जाम की द्रिष्टी से भी बहुत महतुपूर होने वाली है होता है तो बच्चो ध्यान दीजिए एक ऐसी राशाइनिक अभीक्रिया जिसमें एक ऐसी राशाइनिक अभीक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक जिसमें दो या दो से अधिक अभीकारक जब उत्पादक का निर्मान करते हैं तब उत्पादक में कार्बन एवं कार्बन नाइट्रोजन के बीच नवीन याने की नए राशाइनिक बंद का निर्मान होता है और और इस दोरान सरल एवं सुक्ष्म अनू जैसे NH3, H2O, HCL इत्यादी का निशकाशन हो भी सकता है और नहीं भी कब इस प्रकार घटित अभीक्रिया को संगनन अभीक्रिया कहते हैं तो बच्चों ये मैंने आपको संगनन की अभीक्रिया का एक संग्छिप्त विबरान आपके सामने रखा एक उधानन के मात्यम से आपको समझाने की कोशिश करूँगा बच्चों पहला उधानन देखिए ध्यान दीजिए उधानन नंबर एक आपके सामने हैं बच्चों मैं CH3 CH3 C double bond हो ये मैंने लिया बच्चों ऐसी टोन इसको एक बार में अपन संग्छिप्त में ऐसी टोन क्याते हैं एसी टोन पर मैं क्लोरोफॉर्म के अभीक्रिया करा देता हूं बच्चों H C C L C L C L C H C L 3 है बच्चों इस अभीक्रिया में क्या होगा ध्यान दीजिएगा कार्बन और ऑक्सियन के बीच में ये जो दूई बंद है उसमें से पाई बंद तूट जाएगा पाई बंद के तूटने से कार्बन और ऑक्सियन की एक एक से हो जाएगी झोड़ने के बाद जो उत्पाद बनेगा वो कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा C H 3 C H 3 ठीक है इतना मेंशन किया ये H ओपर आकर जोड़ा तो उपर शिप्ट हो जाएगा OH फिर इससे जुड़ा C जो कि ये वाला और उस पर जुड़े हुँआ पहले से ही 3C L तो बच्चो इस तरह से अगर आप उधारन में ध्यान देंगे तो जो नवीन उत्पादक बना इसमें नया जो बंद हैं वो कार्बन और कार्बन कारबन नाइड्रोजन के बीच में बनेगा तो यहां पर भी फिलाल जो बंद बना वो किस के बीच में बना carbon और carbon के पीछ में बना मतलब ये एक संगनन का उधारण हुआ बचो ऐसा ही एक example में आपके सामने और लेने जा रहा हूँ ध्यान दिए example number 2 उधारण number 2 बचो मैंने क्या किया मैंने ले लिए आपके सामने CH3 CH double bond हो बचो ये LDHID है इस LDHID को हाड्रोकसल ऐमीन से रियक्ट करा देता हूँ उसका फार्मूला होता है H, H फिर ये N से कनेक्ट है उसके साथ जोड़ा होता OH बचो क्या होगा जैसे ही LDHID ठीक है मैथेल LDHID हाड्रोकसल ऐमीन से रियक्ट करेगा इसका O बाला परमाडू ये दोनों हाड्रोजन से रियक्ट करके बचो ये सबसे पहले water यानि कि जलका आडू जो है वो त्याग देगा H2 निकल जाएगा बचो सेस क्या होगा ये CH बाला जो पार्ट है वो इस NOH के साथ असोसियेट हो जाएगा और compound मिलेगा CH3 ठीक है CH double bond N और इसके साथ जोड़ेगा OH बच्चो इस परकार आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर भी एक योगिक बना हुआ है इस योगिक में carbon और nitrogen परमाडू की बीच में नवीन बंद जो है वो नया बंद जो है वो रासाइनिक बंद की रूपे बना हुआ है उत्पादक में तो बच्चो इस तरह से यह अभीक्रिया केलाती है संगनन अगर आपको याद होगा तो मैंने ये भी बोला है definition में कि संगनन की अभीक्रिया में सरल अरवों का न जैसे जल, S.E.L. इत्यादी का प्रथाकरण हो भी सकता निश्काशन हो सकता है नहीं भी तो ये देखिए पहली वाली अभीक्रिया में नहीं हुआ जबकि दूसरी वाली अभीक्रिया में निश्काशन हुआ है ना जल काणू यहाँ पे निकला हुआ है तो बच्चो इसलिए मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो वास्तों में संग्नन की अभीक्रिया है ये योगात्मक अभीक्रिया हो सकती है पूर्ता योगात्मक जैसा कि पहले योधारन में आपको देखने को मिल रहा है पूर्ता योगात्मक मतलब दो और दो आपने जोडा तो चार मिलेगा है ना चार और चार आपने जोडा तो आट मिलेगा जिसमें कोई भी सरल अडू प्रथाकरत नहीं होगा तो अभीक्रिया योगात्मक हो जाएगी लेकिन बच्चो कुछ ऐसी अभीक्रिया भी घटित होगी जिनमें सरल अडू का प्रथाकरन या निश्काशन भी हो जाएगा यानि कि यहाँ पर अभीक्रिया जो होगी वो कौनसी होगी विलोपन की अभीक्रिया होगी यह निए आपर सरण औरवों का विडवपनों हो जाएगा तो जैसे कि जलकाडू निकल गया जलकाडू निकल जाने के बाद सेज अभिक्रिया जो होगी वो संग्नन की हो जाइगी ठीकर बच्चो तो अपको संग्नन की अभिक्रिया समझे मैं आई श बच्चो संग्नन की अभीक्रिया को समझाने के लिए सबसे महतुपूर्ण जो पद मैं आपके साम लेने वाला हूँ वो है एक बहुत महतुपूर्ण अभीक्रिया और उसके बारे में समझी अभीक्रिया है एल्डोल एल्डोल क्या है इसके निर्मार का राशारिनिक समीकरण तो बच्चो मेरे पास ये प्रेश्ण संगनन को लेकर समझाने के लिए आपके सामने हैं जैसे ही ये प्रेश्ण समाप्त होगा हमारे इस टॉपिक में बहुत आप समझ ले एक महतपूल प्रेश्ण समलित हो जाएगा तो बच्चो सबसे पहले समझने का प्रियास करेंगे अल्डोल क्या है बच्चो मैं एक रासाइनिक अभी करें आपके सामने लिखने जा रहा हूँ ध्यान से देखिए उधारन के तौर पर डेफिनिशन कम से कम होगी एक्जामपल पर आप ध्यान दीजिए मैंने ले लिया बच्चो CH3 C और CH3 बच्चो डबल बॉंड हो यह एसी टोन है तो मैंने एसी टोन ले लिया बच्चो इसी तरह से मैं एसी टोन का यह करूँ और ले लेता हूँ ठीक है यह यह पहले मैं आपको एक दूसरे एक्जामपल में समझा देता हूँ पहले एल्डी हाइड में समझा देता हूँ चलिए पहले एल्डी हाइड में इसको समझ लेते हैं फिर इसको एसी टोन में समझेंगे तो बच्चों मैं सबसे पहले एल्डी हाइड का एक अडू लेता हूँ CH3, C और एक H double bond हो फिर प्लस एक और ले लेता हूँ H, C, H और H और इस पर जोड़ा हूआ है CHO तो बच्चों ये दो आडू मैंने ले लिया एल्डी हाइड के दोनों एक ही प्रकार के अडू सिर्फ उनको लिखने का तरीका बदला हुआ है यहाँ पर आप देखेंगे CH3, CHO यहाँ पर आप देखेंगे CH3, CHO सिर्फ लिखने के तरीके में अंतर है जबकि दोनों ही एक ही चीज है बच्चों क्या होगा ध्यान दीजे जैसे ही आप इन अडूओं को लेकर इनको अभिकरत करेंगे यहाँ पर बच्चों आपको उत्प्रेरक की आवशकता होगी और उत्प्रेरक की रूप में आप कोई भी छार ले लीजिए किसी भी छार की उपस्तिती में ये क्रिया हो जाएगी तो carbon और oxygen के बीच का जो pi बन बच्चों ये तूटेगा और carbon और hydrogen के बीच का जो alpha hydrogen है यहाँ से discussion होगा और ये oxygen परमाडू पर shift हो जाएगा और carbon इस carbon परमाडू के सान्योजित होकर एक उत्पादक बनाएगा और जो उत्पादक बनेगा वो आपके सामने रेटन कर रहा हूँ तो यह हो जाएगा बच्चो CH3 C, फिर इस पर एक H पहले से जुड़ा हुआ है यह H और OH बनकर नीचे आ जाएगा बच्चो फिर यहाँ पर C, इस पर 2H जुड़े हैं पहले से ही और उसी C पर आप देख रहे हैं यह CHO जुड़ा हुआ है बच्चो जबकि यहाँ से H हटने की वज़े से बलेंसी फिरी हुई और यहाँ से तो यह कारवन और कारवन के बीच में नया बंद बनेगा बच्चो यह जो नया बंद कारवन और कारवन के बीच में बना यह रिप्रिजेंट कर रहा है कि अभीक्रिया कौन सी हुई संगनन की हुई तो यहाँ पर संगनन की अभीक्रिया हुई मातपूर्ण यह है कि मुझसे मैंने आप से प्रेश्ण पूछा एलडोल क्या होता है तो बच्चो इस उधारण को ध्यान से देखना है आपको और समझना है कि जब दो या दो से अधिक अभीकारक एक दूसरे से क्रिया करें और वो अभीक्रिया किसकी हो संगनन की हो संगनन की अभीक्रिया दोरा वो क्रिया कर रहे हुई और क्रिया में बनने वाला जो उत्पाद है उस उत्पादक में एल्डिहाइड और एल्कोहल या पिर एल्कोहल और क्रिटोन दोनों के ही क्रियात्मक समू या गुण विद्धमान हो तो पिर ऐसे उत्पादक को हम एल्डोल के नाम से जानते हैं इसको हम कहते हैं एल्डोल तो यहां पर संगनन की अभीक्रिया से यह बन रहा है और इसमें एल्डिहाइट के साथ सब एल्कोहल के गुण भी विद्धमान है और यह संगनन की अभीक्रिया से बन रहा है इसलिए यह एल्डोल और एल्डोल को बनाने के लिए जो अभीक्रिया हमने प्रियुक्त की यह जो र महत्वपुन अभीक्रियाओं में से एक हैं बच्चों इस तरह की सारी अभीक्रियाओं जो आपके सामने आ रही हैं इनको आप बार बर इन वीडियो को देखिए और इन अभीक्रियाओं को सीखने का प्रयास कीजिए आप देखेंगे निशन्दे हैं 2021 के एक्जाम में इन अभीक्रियाओं की पुनरत्ती होगी और ऐसे महत्वपुन फ्राश्न आपके सामने देखने को मिलेंगे तब तक के लिए अपना खायाल रखिए ऐसे ही कुछ इंटरस्टिंग वीडियो के साथ आपसे फिर मिलाकात हो